हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि किस तरीके से हम अपने PHP scripts को live server के साथ यूज़ कर सकते हैं। जैसे नॉर्मली क्या होता है, हम HTML files को live server के साथ यूज़ करते हैं और जो भी कोड में हम चेंजेस करते हैं उसको यहाँ पे सेव करते हैं तो ब्राउज़र पे हमें रिफ्रेश नहीं करना पड़ता। तो ये सेम चीज़ अगर हमें PHP की स्क्रिप्ट के साथ करना है तब हम क्या कर सकते हैं, इस वीडियो में हम वो देखने वाले हैं। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ आपके पास live server होना चाहिए इंस्टॉल VS Code में। ठीक है, तो ये इसका आइकन है, यहाँ पे इसके डेवलपर का नाम दिया हुआ है। ठीक है, तो ये एक्सटेंशन तो अमस्ट है, ये आपके पास होना चाहिए। ठीक, और नॉर्मली अगर हम HTML file की बात करें तो जैसे ही हम गो लाइव पे क्लिक करते हैं, ठीक है, तो हमारा ब्राउज़र ओपन हो जाता है और यहाँ पे देखिए ये हमारी फाइल लाइव चल रही है। इसके अंदर हम कोई भी चेंजेस करेंगे तो इधर हमारे ब्राउज़र पे ये ऑटोमेटिकली रिफ्लेक्ट होता है। ठीक है, हमें बार बार इसमें रिफ्रेश नहीं करना पड़ता ब्राउज़र को अपने। लेकिन ये सेम काम हम अपनी PHP script के साथ नहीं कर सकते। ठीक है, तो ऐसा करने के लिए आपको एक एक्सटेंशन चाहिए जिसका नाम है live server web extension. ठीक है, तो यहाँ पे अगर आप ब्राउज़र पे आएंगे तो देखिए यहाँ पे ये पहला लिंक आपको मिल जाएगा। ठीक है, इसका भी आइकन देखिए बिल्कुल सेम है और इसके डेवलपर का नाम भी सेम है। ठीक है, तो आपको ये एक्सटेंशन सिंपली इंस्टॉल कर लेना है, हमारे में पहले से ये इंस्टॉल्ड है। ठीक है, इसको इंस्टॉल करने के बाद वापस आ जाइएगा अपनी PHP script पर। इसमें live server का देखिए यहाँ पे टूल बार में आइकन दिख रहा है, इस पर जैसे हम क्लिक करेंगे तो ये पॉपअप दिखा हमें। यहाँ पर हम ऑन कर लेंगे लाइव रिलोड को और जो नीचे वाला एड्रेस है यहाँ पर हमें सर्वर का एड्रेस देना होता है, यानी कि जो हमारा सर्वर है वो किस एड्रेस को सर्व कर रहा है या किस पे चल रहा है। ठीक है, तो देखिए ये रहा हमारे सर्वर का address one twenty seven point zero point zero point one colon five thousand five hundred. ठीक है, ये दिया हुआ है, आप इसको चाहो तो VS Code के यहाँ पे पोर्ट से मैच कर सकते हो। तो ये फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड असल में पोर्ट नंबर है, बाकी आगे का एड्रेस है। ठीक है, तो इस पूरे को कंप्लीट को यहाँ पे हमें बस कॉपी पेस्ट कर देना होता है। इसके ऊपर हम देते हैं एक्चुअल सर्वर एड्रेस, यानी कि किस लोकेशन की फाइल्स को हमें लाइव रिलोड करना है। तो हमें रिलोड करना है live local host slash test slash. अब टेस्ट वाले फोल्डर के अंदर जितनी भी फाइल्स होंगी हमारी वो लाइव रिलोड होंगी। ठीक है, और इसमें एक शर्त होती है कि जो हमारा live server है VS Code का वो ऑन होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपली अप्लाई कर दीजिएगा और उसके बाद यहाँ पे इस पेज को चाहे आप रिफ्रेश कर लीजिए, चाहे न्यू टैब में इसी को ओपन कर लीजिए। ठीक है, आप कुछ भी कर लीजिए। तो अब यहाँ पे देखिए हम चेंजेस करेंगे जब भी, तो यहाँ पे जैसे मान लीजिए इसी को हमने कॉपी पेस्ट कर दिया, ठीक है, और सेव किया, तो देखिए ऑटोमेटिकली हमारा ब्राउज़र रिफ्रेश हो रहा। अब हमें ब्राउज़र पे जाके रिफ्रेश नहीं करना पड़ रहा, बल्कि यहाँ पर हम चेंजेस सेव कर रहे हैं और ब्राउज़र अपने आप ऑटोमेटिकली रिफ्रेश कर रहा है, ठीक है, हमारी फाइल को। तो ध्यान दीजिएगा कि VS Code का live server और ब्राउज़र का जो एक्सटेंशन है वो दोनों ऑन होना चाहिए। दोनों में सही से पाथ दे दीजिएगा, जो आपके सर्वर का पाथ है और एक्चुअल जो पाथ है वो दोनों सही से दीजिएगा और उसी को विजिट कीजिएगा।